Hello students, this is Ritu Sharma. Welcome back to my YouTube channel EduFlight. इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि best 4 में आप क्या-क्या सब्जेक्ट ऐड कर सकते हो और स्पेशली जिसमें सबसे ज़्यादा बच्चे कंफ्यूज होते हैं और चाहते हैं कि इसका सोल्यूशन उन्हें पता चल जाए कि क्या हम best 4 सब्जेक्ट में additional subject को ऐड कर सकते हैं। क्योंकि देखो क्या होता है ना कि कुछ बच्चे ऐसे भी होते हैं जिनका मेन सब्जेक्ट में कम मार्क्स होते हैं और लेकिन additional subject में ज़्यादा मार्क्स होते हैं, तो जब आप उसको ऐड करोगे तो आपकी परसेंटेज क्या होगी, इंक्रीज़ हो जाएगी, राइट। तो आपको अच्छे कॉलेज मिलने का चांस जो है वो बढ़ जाते हैं। तो इसके लिए ना एक प्रॉपर रूल होता है, उस रूल के अकॉर्डिंग वहाँ पे आपको अपनी परसेंटेज को कुछ डिक्रीज़ करना होता है, जिसके हिसाब से आप additional subject को अगर ऐड करते हो तो वो रूल आपको फॉलो करना पड़ेगा। तो उसके बारे में हम यहाँ पे बात करेंगे, ठीक है। Best 4 में आप कैसे मार्क्स कैलकुलेट कर सकते हो, इसके लिए मैं एक प्रॉपर वीडियो बना चुकी हूँ, कौन-कौन सी लैंग्वेज आपको Include करनी चाहिए, कैसे best 4 कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। तो उस वीडियो का लिंक आपको आई बटन पर या इस वीडियो के एंड में मिल जाएगा, ठीक है। तो वो आप देख सकते हैं। वहाँ पे cut off कैसे चेक करते हैं, इसके लिए भी मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुकी हूँ कि किस तरीके से एनालाइज करते हैं cut off को, कि आपका वहाँ पे उस कॉलेज में पर्टिकुलर में Admission हो रहा है या नहीं हो रहा, क्राइटेरिया फुलफिल हो रहा है या नहीं हो रहा, तो वो वीडियो भी आप जाके देख सकते हैं, ठीक है। शेड्यूल कब आएगा आपका, कब से cut off आएगी, कौन सी cut off कब आएगी, first cut off कब आएगी, वो हमें सबको पता है 12 अक्टूबर को, ठीक है। लेकिन जो उसके नेक्स्ट cut off आती है ना, वो भी हमें पता होना चाहिए, ताकि इन केस अगर first cut off में हमारा Admission नहीं हो रहा है तो हम सेकेंड cut off चेक कर सके कि हमारा Admission उसमें हो रहा है या नहीं हो रहा, ठीक है। तो वो वीडियो भी आपको इस वीडियो के एंड में मिल जाएगी, या फिर आप कोई भी वीडियो देखना चाहते हैं ना तो मेरे DU की जो प्लेलिस्ट है मेरे चैनल पर, उसमें जाके आप सारी वीडियोस को सर्च कर सकते हैं, ठीक है। और एक और बात कि जो DU है ना, उन्होंने एक WEBINAR कंडक्ट कराया था, मेरिट बेस्ड जो आपका Admission होता है ना, जिसके लिए cut off अभी आने वाली है, ठीक है, 12 से, तो उसके लिए इन्होंने WEBINAR किया था कि जो भी बच्चों को डाउट होता है किस तरीके से मार्क्स, मार्क्स जो है कैलकुलेट करने चाहिए, क्या क्या होता है, तो उसके लिए इन्होंने WEBINAR जो कंडक्ट किया था उसके लिए भी मैंने वीडियो बनाई थी कि कहाँ से जाके आप उस WEBINAR को अटेंड कर सकते हैं। वो WEBINAR तो हो गया, 9 तारीख 9 सितंबर को था, लेकिन उसकी रिकॉर्डिंग अभी भी है वहाँ पे फेसबुक के ऊपर, ठीक है। तो आप वो WEBINAR भी देख सकते हैं, तो वो वीडियो भी आपको मिल जाएगी, जिससे आपको पता चलेगा कि आपको WEBINAR को अटेंड कैसे करना था, या सॉरी आप उसकी आप वीडियो देख सकते हैं वहाँ पर जाके, ठीक है। वो वीडियो मैंने इसलिए बनाई थी कि आपको अटेंड कैसे करना है, लेकिन अभी वो वीडियो वहाँ पे अपलोड होगी तो जैसे मैंने वहाँ पे सर्च करने को बताया था वैसे आप करना, तो वो वीडियो आपको मिल जाएगी वहाँ पे, ठीक है। अब हम बात करते हैं हमारी इस वीडियो में कि additional subject का क्या क्राइटेरिया होता है उसको ऐड करने का, ठीक है। तो यहाँ पे हम एक प्रॉपर एग्जाम्पल लेंगे और उसके थ्रू मैं आपको बताऊंगी कि इस तरीके से आप उसको ऐड कर सकते हो, ओके। और यहाँ पे एक चीज़ समझ लो पहले तो कि जो best 4 सब्जेक्ट होते हैं उसका रूल क्या होता है, ठीक है। ये मैं पहले भी वीडियो में बना चुकी हूँ कि merit shall be determined on the basis of one, one language and the 3 best academic या इलेक्टिव सब्जेक्ट। मतलब इसमें आपको एक लैंग्वेज तो Include करनी ही करनी है, उसके बाद में आपके बेस्ट थ्री सब्जेक्ट। अब ये बेस्ट थ्री सब्जेक्ट कौन से होते हैं, जिस कोर्स में आप Admission लेने वाले हो उसी से रिलेटेड होते हैं, या जो आप पढ़ के आते हो ना उसमें जो आप, जैसे अगर आप कॉमर्स के स्टूडेंट तो आपके इलेक्टिव सब्जेक्ट्स क्या क्या हो जाएंगे, अकाउंटेंसी हो जाएगा, इकोनॉमिक्स हो जाएगा, बिजनेस स्टडीज़ हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपके कोर्स से ही रिलेटेड जो बेस्ट सब्जेक्ट होते हैं, और एक लैंग्वेज तो आपको Include करनी ही होती है। अब आप क्या दो लैंग्वेज Include कर सकते हैं, इसके लिए भी मैंने पहले वाली वीडियो में बनाया बताया हुआ है, जिसमें मैंने बताया ना कि best 4 के मार्क्स कैसे कैलकुलेट करते हैं, तो प्लीज़ वो वीडियो जरूर देख लेना। इन केस अगर आपके दो लैंग्वेज में अच्छे मार्क्स है तो उस केस में क्या होता है, ठीक है, तो वो वीडियो आप जाके देख सकते हैं। अब हम यहाँ पे बात करते हैं additional subject की। इसको मैं एक एग्जांपल की हेल्प से समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है, तो आपको ज़्यादा चीज़ें क्लियर होंगी। यहाँ पे मैंने एक बच्चे के मार्क्स लिखे हुए हैं स्टूडेंट के, ठीक है। तो यहाँ पे देखो इसके फिजिकल एजुकेशन में कितने मार्क्स हैं, 92 मार्क्स। और Best 4 का मतलब भी क्या होता है, आपको हाईएस्ट सब्जेक्ट्स, जो Best 4 हाईएस्ट सब्जेक्ट्स है ना आपके, उनको Include करना है, राइट। लेकिन उसके कुछ रूल्स भी होते हैं। अब फर्स्ट रूल क्या है हमारा, हमें लैंग्वेज तो Include करनी ही पड़ेगी। यहाँ पे लैंग्वेज आपको Include करनी ही पड़ेगी, चाहे उसमें कम मार्क्स हैं या ज़्यादा मार्क्स हैं, एक लैंग्वेज तो आपको Include करनी ही है, है ना। अब बात करते हैं यहाँ पे कि फिजिकल एजुकेशन को ऐड करना चाहिए हमें, तो उसके लिए क्या रूल है, क्योंकि इतने हाईएस्ट मार्क्स है तो ऑब्वियसली आप उसको Include करना चाहोगे। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे मैं दो तरीके से मार्क्स कैलकुलेट करती हूँ, एक फिजिकल एजुकेशन को Include करके और एक फिजिकल एजुकेशन को एक्सक्लूड करके, ठीक है। सपोज हम यहाँ पे Best 4 अगर देखें सबसे पहले तो फिजिकल एजुकेशन में आपके सबसे ज़्यादा है, ठीक है, और लैंग्वेज को तो आपको लेना ही लेना है, चाहे आप कुछ भी कर लो। 86 मैंने यहाँ पे भी ले लिया और जो दूसरा वाला है उसमें भी मैं यहाँ पे 86 लिख रही हूँ, ओके। उसके बाद यहाँ पे क्या है, आप लोगे हाईएस्ट में 92 आपकी फिजिकल एजुकेशन में है, ठीक है, ले लिया मैंने यहाँ पे फिजिकल एजुकेशन। उसके बाद आपके 94 बिजनेस में है, तो आप 94 मार्क्स यहाँ से ले लोगे। उसके बाद आपके हाईएस्ट किस में है, मैथ्स में, तो ये 88 मार्क्स हमने यहाँ से ले लिए, ओके। अब यहाँ पे फिजिकल एजुकेशन में Include नहीं कर रही हूँ, तो उसके बाद हाईएस्ट कितने हैं आपके 94, उसके बाद फिर आपके 88 मैथ्स वाले हो गए। और यहाँ पे हमें क्या लेना पड़ेगा, अकाउंट्स के लेने पड़ेंगे क्योंकि इकोनॉमिक्स में तो आपके कम है, तो ये 77 ले लिए। अब मैं दोनों की परसेंटेज निकाल के देखती हूँ यहाँ पे, ठीक है। परसेंटेज ऑब्वियसली इसकी ज़्यादा आएगी, लेकिन सुन लो पहले पूरा, ठीक है। 360 टोटल मार्क्स बैठ रहे हैं यहाँ पे इसके, बस मैं एक एग्जाम्पल ले रही हूँ, देख लेना, ठीक है। डिवाइड बाय 4 इसको आप करोगे अगर, तो ये परसेंटेज हमारी बैठेगी 90%। कितना मार्क्स बैठेगा इसका, ये 90%, ठीक है। टोटल करा हमने 4 से डिवाइड करा और हमारी परसेंटेज निकल के आ गई। अब यहाँ पे जो आपके मार्क्स हैं इसका टोटल आएगा कुछ 345, और इसको जब आप डिवाइड बाय 4 करोगे तो यहाँ पे ये जो परसेंटेज आ रही है आपकी 86.25 आ रही है, ठीक है। ये आ गई हमारी परसेंटेज, ठीक है। तो कितना ज़्यादा गैप है यहाँ पे आप देख रहे हो, पॉइंट टू फाइव से भी कितना फ़र्क पड़ जाता है DU के Admission में, आपका कभी कभी पॉइंट टू फाइव से Admission रह जाता है, ठीक है। तो ये बहुत मार्क्स जो है ना, पॉइंट पॉइंट भी मार्क्स हमारे मैटर करते हैं यहाँ पे। अब यहाँ पे देखो, अब हमें ये तो दिख रहा है यहाँ पे क्लियरली कि ये 90% आ रहा है और ये 86.25% आ रहा है, ऑब्वियसली ये कम आ रहे हैं, ठीक है। लेकिन अब यहाँ पे इनका रूल क्या है कि अगर आप additional subject like physical education या जो, जो सब्जेक्ट आपके कोर्स से रिलेटेड नहीं है उसको जब आप Include करते हो ना यहाँ पे, तो उसमें आपको 2.5 माइनस करना होता है। तो ये 90% तो है, लेकिन जब आप इसमें से 2.5 माइनस करोगे तो ये एक्चुअल में कितना रह जाएगा आपका, ये रह जाएगा आपका 87.5 रह जाएगा। कितना रह जाएगा ये? 87.5 रह जाएगा। अब यहाँ पे कंपेयर करो कि क्या ये 2.5 माइनस करने के बाद भी आपकी ये परसेंटेज ज़्यादा है, तो ऑब्वियसली देखो यहाँ पे जब मैं Include नहीं करी तो 86.25 है, और जब हम यहाँ पे फिजिकल एजुकेशन को Include कर रहे हैं क्योंकि मार्क्स का डिफरेंस बहुत ज़्यादा है ना, तो ये यहाँ पे अभी भी मेरे ज़्यादा मार्क्स है। दैट मीन्स इस स्टूडेंट को फिजिकल एजुकेशन बिल्कुल Include करना चाहिए। तो कहने का मतलब ये था, आप थ्री मेन सब्जेक्ट जो होते हैं ना लैंग्वेज के बाद जो थ्री इलेक्टिव सब्जेक्ट Include करने होते हैं, उसमें आप कोई भी एक ऐसा सब्जेक्ट डालोगे जो आपके इलेक्टिव सब्जेक्ट में वहाँ पे उसका पार्ट नहीं है, तो हर बार आपको ये 2.5 माइनस करना पड़ेगा। मैंने एक सब्जेक्ट डाला यहाँ पे सिर्फ फिजिकल एजुकेशन, मुझे एक बार 2.5 माइनस करना पड़ा। अगर मैं कोई दो सब्जेक्ट ऐसे लेती तो मुझे दो बार 2.5 माइनस करना पड़ता, ठीक है। तो 90 में से मैं एक बार 2.5 माइनस करती और फिर मैं दोबारा 2.5 माइनस करती, ठीक है। अब यहाँ पे देखने वाली बात यह है, इस स्टूडेंट के तो ज़्यादा आ रहे हैं, चलो फिजिकल एजुकेशन Include करने के बाद सपोज ये परसेंटेज आपकी 87.5 ना आके कितनी आ जाती है, 85 आ जाती है। कितनी आ जाती है, 2.5 माइनस करने के बाद 85 आ जाती है, ठीक है। तो ऑब्वियसली देखो यहाँ पे ये वाले मार्क्स मेरे ज़्यादा हैं, दैट मीन्स मैं प्रेफर नहीं करूँगी फिजिकल एजुकेशन को Include करना, ठीक है। तो आप उस हिसाब से चेक कर सकते हो आपकी cut off. और पता है ये जो एकेडमिक या इलेक्टिव सब्जेक्ट होता है ना, ये हर कोर्स के हिसाब से अलग-अलग डिसाइड किए हुए हैं DU ने। तो एक प्रॉपर लिस्ट होती है कि अगर आप बीए ऑनर्स में Admission लेना चाहते हो तो आप क्या-क्या इलेक्टिव सब्जेक्ट में Include कर सकते हो, बेस्ट जो 3 सब्जेक्ट रह जाते हैं आपके, ठीक है। लैंग्वेज तो लेनी ही लेनी है हमें। उसके बाद अगर आप बीकॉम ऑनर्स में Admission लेना चाहते हो तो आप क्या-क्या सब्जेक्ट ले सकते हो, बीए प्रोग्राम में लेना चाहते हो तो आप क्या-क्या सब्जेक्ट ले सकते हो, लिस्ट ए, लिस्ट सी, इस तरीके से होता है इन लोगों का, ठीक है। तो नेक्स्ट जो वीडियो आएगी ना, मैं उसमें आपको क्लियर कर दूंगी कि किस कोर्स में आपको क्या-क्या सब्जेक्ट Include करने चाहिए। एक पूरी पीडीएफ होती है, वो आपको नेक्स्ट वीडियो में पता चल जाएगा, ठीक है। तो ये सारी बातें आपको पहले से पता होनी चाहिए। तो ये थी एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन, आई होप आपके लिए ये हेल्पफुल रहेगी। तो अगर आपने मेरा चैनल अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं किया तो please do subscribe and press the bell icon, ताकि आगे भी कोई न्यू अपडेट आती है उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और इस वीडियो को आपको अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है ताकि सभी को इस बारे में पता चल सके। अगर कोई ऐसा फ्रेंड है जिसके एक्चुअल में बहुत ज़्यादा गैप है additional subject और बाकी सब्जेक्ट के मार्क्स में, तो वो Include कर सकता है अपने जो additional subject है उसको, राइट, क्योंकि उसमें एक परसेंटेज का गैप आ जाएगा वहाँ पे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye, all the best.